हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे। आज की वीडियो में तीन नंबर के लड्डू गोपाल के लिए हम बुकरम वाला इस तरह का बेस बना करके आपको साग बनाने वाले हैं और आपको बताने वाले हैं। तो ये हमारा उल्टा साइड है और ये हमारा सीधा साइड है। इस तरह का बेस मैंने अपने चैनल पर बना करके अपलोड किया है, आप वहाँ से भी देख के सीख सकते हैं। और इसमें इसकी पहले मैं लंबाई और चौड़ाई आपको दिखा देती हूँ कि कितना है। तो ये देखिए, ये इसका पूरा मेज़रमेंट लगभग सवा छः इंच है। कहीं से भी आप नापेंगे तो इतना ही आएगा। ये देखिए, सेम हमारा इतना ही है। अब इस पर लगाने के लिए मैंने फैब्रिक लिया है। तो एक हमारा ये रेशम का वर्क वाला फैब्रिक है और एक इसी में का हमारा ये इस तरह का फैब्रिक है। तो दोनों की लंबाई और चौड़ाई मैं देख लेती हूँ कि क्या है। साढ़े तीन इंच इसकी चौड़ाई है और इसकी लंबाई एक बार बता दूँ आपसे, ये देखिए तेरह इंच इसकी लंबाई है। तो इस तरह का मैंने इसमें का दो पीस लिया है और इसमें का दो पीस लिया है, चार पीस मैंने लिया है। अब चलिए इस पर इसको हम सिलाई लगाएंगे। ये हमारा ऐसा कपड़ा है कि ये नेट जैसा है, बिल्कुल ही पतला है और प्रिंटेड है। अब हम क्या करेंगे कि इस पर इस तरह से हम प्लेट बनाएंगे, फ्रेल देंगे। अभी थोड़ा सा कपड़ा हमारा इधर खुला है, यहीं से हम ये जो कपड़ा है इसका हम प्लेट देंगे। इसको इस तरह से देंगे। और इसके ऊपर हम रख देंगे और यहाँ से हम शुरू करेंगे देना। इसी तरह से पूरे कपड़े में हम प्लेट देंगे, चुनट देंगे। तो चलिए पहले मैं चुनट दे लेती हूँ, देने के बाद में फिर आपको बताऊंगी। इस तरह से इस पर चुनट दे करके मैंने कंप्लीट कर दिया है। अब देखिए ये जो हमारा बेस है, बेस पर अगर हम रखते हैं तो ये हमारा कवर हो जाएगा।
ये देखिए इस तरह से हमारा ये कमर भी कवर हो जाएगा और यहाँ से जो है ये हम सिलाई करेंगे तो ये देखिए हमारा आधा इंच एक्स्ट्रा है, ये भी हमारा अच्छे से सिल जाएगा। हम क्या करेंगे कि इसको लेंगे और लेने के बाद में इसको पहले भी नाप के देख लेंगे। ये इस तरह से गोलाई बैठाते हुए इसको इस तरह से हमें इस पर सिलाई लगाना है। तो चलिए इस पर हम सिलाई लगाएंगे। इसको यहाँ से हम शुरू करेंगे सिलते हुए इस किनारे से। इसके बाद इसको इस तरह से हम ये जो हमारा राउंड है इस पर अच्छे से बैठाएंगे। बैठाते हुए इस कपड़े को सेट करते हुए तब इस पर अब हम सिलाई लगाएंगे। इसके बाद इसको इस तरह से हम सिलते हुए नीचे की साइड इसको बंद कर देंगे। इस तरह से यहाँ तक मैं क्लियर आपको सिलाई बताई हूँ। इस तरह से हमें सिलाई लगा लेना है। अब हमें इसे पलट कर देखना है कि पीछे के साइड में हमारी सिलाई लगी है या नहीं। अगर हमारी सिलाई ज़्यादा लगी है तो इसको एक बार हम यहाँ से पीछे से सिलाई अच्छे से लगा लेंगे और लगाने के बाद में जो ये हमारी पहले वाली सिलाई है इसको हम खोल देंगे। तो यहाँ सिलाई करने के बाद में अभी हम नहीं खोलेंगे, इसको यहाँ से हम चुन्नट को सेट करेंगे। यहाँ से पहले हम सेट कर लेंगे इसको इस तरह से। इसी तरह से जैसे हमने यहाँ पर सिलाई किया है पूरे राउंड को हम सिलाई लगाएंगे। तो चलिए मैं सिलती हूँ पहले इसको। इस तरह से हमारी इस पर सिलाई हो गई है। अब हम क्या करेंगे कि इसको उल्टा साइड से ये जितना भी हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा इसको हम कट करके निकाल देंगे।
ये हमें ध्यान रखना है कि हमारा जो बुकरम है, ये वाला कपड़ा हमारा ना कटे। ये देखिए, इस तरह से ये कपड़े को कट करके निकाल देना है। तो चलिए मैं कर लेती हूँ पहले। से मैंने इसको कट करके कंप्लीट कर दिया है। अब हम क्या करेंगे कि इसको पलट लेंगे। पलटने के बाद में इसको अच्छे से एक बार हम यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे। तो चलिए यहाँ से पहले अब हम सिलाई लगाएंगे इसको। सिलाई लगा करके जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इसको हम कट करके अब हटा देंगे। इसमें ये वाला सिलाई हम खोल देंगे जो हमारा लगा था। इस तरह से हमारा ये कमर देख रहे हैं आप कि अच्छे शेप में ये कट हो गई है। अब इसके कमर पर हम कपड़ा लगाएंगे। कमर पर कपड़ा लगाने के लिए इसी में का मैंने उरेबी कपड़ा कट किया हुआ है। थोड़ा सा इधर से हम फोल्ड कर देंगे। फोल्ड करने के बाद में इधर से इस तरह से फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के बाद में इसको उल्टे साइड से लेंगे और यहाँ से इस पर हम सिलाई लगाना शुरू करेंगे। इधर से थोड़ा सा हम एक्स्ट्रा छोड़ करके इसको कपड़े को कट करके निकाल देंगे। अब हम इस साइड से इस कपड़े को पलट लेंगे। उरेबी कपड़ा अगर कमर पर बैठाते हैं तो बहुत ही अच्छा फिटिंग बैठता है और बैठाने में भी आराम रहता है। अब इसको यहाँ से हम इस तरह से पलट लेंगे। अब पलटने के बाद में इसमें हम गोल्डन डोरी डालेंगे और डोरी डालने के बाद में इसको यहाँ से इस तरह से हम फोल्ड करेंगे। अब फोल्ड करने के बाद में इसके ऊपर अब हम सिलाई लगाएंगे। तो चलिए सिलती हूँ। सिलने के समय हमें ये ध्यान रखना है कि जो हमारी डोरी है इस पर सिलाई ना लगे। डोरी पर अगर सिलाई लगा देंगे तो हमारी डोरी नहीं सरकेगी, फिर बांधने में दिक्कत होगी।
लास्ट वाले जो किनारे की सिलाई है इसको हम एक बार लॉक कर लेंगे और यहीं से देखिए चेक कर लेंगे हम कि डोरी हमारी सरक रही है कि नहीं। इस तरह से कमर पर कपड़ा लगा करके मैंने कंप्लीट कर दिया है और ये देखिए ये हमारी डोरी भी सरक रही है, आप देख सकते हैं। ये देखिए तो इस तरह से हमारा घेरा ये बन के कंप्लीट है। अब हम इसके ऊपर की चोली बनाएंगे। बनाने के लिए इसी में का कपड़ा मैंने कट किया हुआ है जिसे मैंने घेरा बनाया है। इसकी जो लंबाई है वो मैंने साढ़े सात इंच रखी है और इसकी जो चौड़ाई है वो मैंने साढ़े तीन इंच रखी है। ये हमारा सीधा साइड है, ये हमारा उल्टा साइड है। अब हम क्या करेंगे कि थोड़ा सा इधर से फोल्ड करेंगे, थोड़ा सा हम इधर से फोल्ड करेंगे। करने के बाद में इसको यहाँ से इस तरह से एक हम पट्टी की तरह सिलाई करेंगे। तो चलिए सिलती हूँ पहले इसको। इस तरह से मैंने इसको सिलाई करके कंप्लीट कर दिया। इसको अब हम इस तरह से फोल्ड करेंगे। अब फोल्ड करने के बाद में यहाँ से हम इसको बीचों बीच कट करेंगे। बीचों बीच कट करने के बाद में यहाँ से हम तिरछा थोड़ा सा सिलाई लगाएंगे। इस तरह से ये, इस तरह से जब हम सिलाई करते हैं तो हमारा चोली का शेप आ जाता है। अब यहाँ पर इस चोली के नीचे में इस कपड़े को इस तरह से थोड़ा सा फोल्ड करने के बाद में इसको बीचों बीच सेंटर देखते हुए यहाँ पर हम सिल देंगे। इस तरह से ये हमारी डोरी के काम आ जाएगी। तो चलिए इसको सिल लेती हूँ पहले। इस तरह से इसको मैंने सिलाई करके कंप्लीट कर दिया है। इसे चोली पर डोरी लगा करके मैंने इसको कंप्लीट कर दिया है और हमारी ये चोली बन करके कंप्लीट है।
अब इस पर अगर आप डेकोरेशन करना चाहते हैं तो अपने हिसाब से जैसा भी डेकोरेशन करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। छोटा छोटा आप यहाँ पर लेस लेकर के उसको भी फ्लावर वाली अटैच कर सकते हैं, या इसका कलर कॉम्बिनेशन ऑरेंज कलर जैसे है या क्रीम कलर है तो उस तरह का भी आप लेस लगा सकते हैं। जैसे कि ये हमारे पास ऑरेंज और गोल्डन में का लेस है, इसके किनारे किनारे अगर आप चाहेंगे तो सुंदर लगने के लिए आप इस तरह से इसको भी इस पर अटैच कर सकते हैं। तो चलिए इसी लेस को हम इस पर अटैच करेंगे और अटैच करने के बाद में फिर आपको कंप्लीट करके दिखा देती हूँ। इस तरह से हमारा बहुत ही प्यारा सा सुंदर सा ड्रेस बन करके कंप्लीट है। साथ में मैंने एक पगड़ी भी बनाई हुई है, तो पगड़ी के लिए हमने इसी में का कपड़ा कट किया हुआ है। इसकी लंबाई एक बार मैं आपको बता देती हूँ, सात इंच है और चौड़ाई हमारा बहुत ही कम है, यानी टोटल मिला करके पौने इंच है। इसको इस तरह से हम लेंगे, फोल्ड करेंगे कपड़े को। फोल्ड करने के बाद में इसको इधर से क्रॉस करेंगे, फिर इसको इधर से क्रॉस करेंगे और जो ये नीचे आ रहा है इस तरह से इस पार्ट को हम अंदर की तरफ पीछे में सिलाई लगा देंगे और ये आगे से हमारी पगड़ी बन करके कंप्लीट है। तो चलिए इस तरह से इसको सिलाई कर लेते हैं, फिर दिखाते हैं रेडी करके। इस तरह से पगड़ी भी बन करके हमारी कंप्लीट है, आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारी और सुंदर हमारी पगड़ी बन गई है। तो ये हमारी ड्रेस और चोली और पगड़ी बन करके कंप्लीट है। अगर आपको वीडियो पसंद आए, अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा, कमेंट करके आप ज़रूर बताएं कि आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी, ड्रेस कैसी लगी। हम मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में। राधे राधे।